यहीं पर उतरते हैं हेलीकॉप्टर यह देखिए यह रहा हेलीपेट का एच अल्राइट दोस्तों तो निकले अब हम यह किपबर से अपने घर की और से पहले जा रहे हैं लांगजा एक बुद्धा की मतले स्टैचू है बड़ा सा स्टैचू है वो देखने जाने ओल्राइट दोस्तों वो उपर है की मोनेस्ट्री जहां हम कल गए थे और यह सामने जो नजारा आप देख रहे हैं यह वही नजारा है जो कल हमने की मोनिस्ट्री की छट से देखा था वहां उपर छट में थे हम की मोनिस्ट्री की की भी रारा आप पिलमिल्सट्री हमने जारा आप 3 Ma तो यह पहुंच गए हम लांगजा तो स्टैचू भी यहीं पर होगा चायद येस ये है यहां से स्टैचू के ले बहुत बड़ा स्टैचू है यार क्या बात है बाइक लेके ही जा सकते हैं या देखिए स्टैचू बुद्ध का स्टैचू है ये बुद्ध का स्टैचू है अब हम सीधे काजा पर पहले पेट्रोल हराएंगे फिर चल देंगे नीचे की और अब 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 ये भी बुद्ध का स्टैचंगे का स्टैचंगे इंग का स्टैचंगे नीचे प्रफेशनियान पीछे से अभी पेट्रोल फुल करवाया काजा वाले पेट्रोल बम से लगभक 745 रुपेगा आया इस वक्त देंग फूलोग कर दोल कर दोलोग कर दोली अप्रोल प्राइब कर दोलुई कर दोलुई बम दोस्तों यह हम वही हैं काजा में जहां उस दिन हमने लंचो गरा लिया था और यह सामने वही सीडिया हैं यहां पर मेरा अक्सिडेंट हुआ था यहीं पर फिसला था में अब बढ़ते हैं आगे को यह जो सामने सीडिया सी में जाए कि टकराई थी मेरी बाइक गिरने के हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 ह हुआ हम इसको चल रहे हैं यह है एनेच 505 अज़ा है अज़ा है अज़ाइट दोस्तों मैं आगया हूँ काजा वाली चेक पोस्ट से आगे नाको यहां से 30-40 कुछ दिखा रहा था मैंने ध्यान नहीं दिया रैकॉंग प्यों जादा है वह 135 किलो मीटर है तीन बजने वाला है तो देखते हैं क्या करते हैं मुझे लगता है रैकॉंग प्यों निकल जाएंगे यहां से रोड तो अच्छे आ गई है यह कुछ खतरनाक है रही है यहां कि यह मर्लिंक नाला जो पिछले वीडियो में दिखाया थाanks तसटाय को जाते वक्त पॉल्राइंद दोस्तों हम पहुंचे है नाको में और यह शून कहिंवहने के लिए देख रहे हैं है sv2 में कि अल्राइट दोस्तों यह है नाको का हेली पैड यहीं पर उतरता है हेलीकॉप्टर यह देखिए यह रहा हेली पैड का एच तो इस हेली पैड के बगल में हम खाने वाने के लिए रुके हैं में हेली पैड पैड आपको कर दोस्तों यहां पर हो गया हमारा मुआ का हमने और चाय भी बस बट रहें हमें अब कलपा तक जाएंगे जो कि यहां से लगभग सौ किलोमेटर है टाइम हो गया है साड़े चार उमीद है पहुंच जाएंगे बिल्कुल एक गाड़ी की जगा है यहां पर यहां पर क्या है यहां पुरी लोडी ऐसी है और यह एक और वाईकर यह देखो क्या इलाका है यार क्या जबर्दस्त मजा रहा है यह क्या खपरना आगे मस्ते क्व तो अल्राइट यहां पर हम रुखे थे एक स्टॉप ऐसी अब बढ़ रहें आगे को अब रुखेंगे हम एक चाय के लिए इस पिल्लो नाम से कोई जगा रही है वहाँ पर रुखेंगे इस सब पहले रोड का पैच बड़ा था बड़ा था बड़ा भयानक हालक खराब हो गई उसमें चलाते चलाते है यहां को फिर भी कुछ ठीक है कुछ ठीक है कहा तो फिर वैसी आगिया हिख भी को कि हम को हुए चाहिए है कि अब उन उन आफंजिक है MP2 कि अबीक उद्सक्राइज़ इस आइए इस तो दोस्तों हम रूखे है दोखेंगे ने कि अबचेिए तो आइवरे कर दोब साम ठीक हैं हुआ है इस पीलो में चाय चाय और मोमो न अंडे बोई लेग और चाय के लिए अब बढ़ेंगे हम कलपा चलो अंधेरा हो गया है अब मिलते हैं सीधे होटल में अब अब जोचा अब हुआता है कि अब अब आजब रहें अब लेगा कि अर्ब्स आउ होटल हम देखाए हैं बस अब जा रहे हैं वहीं को हमने सोचा खाना वाना खा के सब निप्टा की सीधे होटल में आराम करेंगे तो हम बढ़ रहे हैं तो हम रुख रहे हैं यहां पंचारस होटल एंड रेस्टोरेंट क्या बाद में गाड़ी को कहा रोपना है करके पूछना है हाँ फिलाल तो ऐसी लगा लेते हैं क्या बाद में आराम करेंगे लेते हैं